तो तैयार हो जाइए महाबचत सेल के लिए। इससे बढ़िया मौका नहीं मिलेगा जहां आप मजे ले सकते हैं बचत के। मे you save मोर, यही है हमारा वादा। इस 28 से 31 मई सभी सुपर कोचिंग पर आपको मिलेगा up to 90% off and 50% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। ये वो मौका है जहां आप अपने सपनों को साकार कर सकते हैं, आप अपनी ख्वाहिशों को पूरा कर सकते हैं। तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं SSC, banking, teaching, UGC NET, CSIR NET, EPFO, state PSC, UPSC, defence जैसे एग्जाम की, तो आइए इस महाबचत सेल में साथ मिलकर धूम मचाएं और अपनी सेविंग्स को यादगार बनाएं।
हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook supercoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं gk और gs पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे वो सारे इंपॉर्टेंट सवाल जो आपके SSC CGL point of view से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। लेकिन स्टार्ट करने से पहले सभी लोगों को भर भर के गुड आफ्टरनून। तो जल्दी से एक बार फटाफट से सभी लोग शेयर कर देंगे, जिससे सभी लोग यहाँ पे जुड़ सके और हम इसको स्टार्ट कर सके। ठीक है, तो स्टार्ट करेंगे हम लोग मोटिवेशनल कोट के साथ। और आज का मोटिवेशनल कोट है दोस्तों, जितना बड़ा सपना होगा उतनी बड़ी तकलीफें होंगी, जितना बड़ा सपना होगा उतनी बड़ी तकलीफें होंगी, और जितनी बड़ी तकलीफें होंगी उतनी बड़ी कामयाबी होगी। बस आपको दोस्तों थोड़ा सा क्या करना होगा, अपना पेशेंस रखना होगा और फाइट करते हुए जाना है, हार नहीं मानना है। ठीक है, चाहे जो हो जाए आपको हार नहीं मानना है, अपनी मंजिल को पाकर ही रुकना है। ठीक है, इसलिए हम लोग यहाँ पर डेली मिलते हैं मंडे टू फ्राइडे दोपहर को 2 से 3 बजे, जहां पर हम लोग करते हैं gk gs के सवाल फॉर ssc cgl. ठीक है, इसी के साथ आगे बढ़ेंगे और सभी लोग क्या करेंगे, फटाफट से यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है। और भाई साहब पूछ रहे हैं आर यू गाइस रेडी, अगर रेडी हैं तो फटाफट से यस टाइप करेंगे और हम लोग बढ़ेंगे पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों। यहाँ पे पूछा जा रहा है which of the following committees recommended to incorporate fundamental duties in the constitution of India. निम्नलिखित में से किस समिति ने भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्यों को शामिल करने की सिफारिश की थी? क्या वो वर्मा कमेटी थी, केलकर कमेटी थी, बलवंत राय मेहता कमेटी या फिर स्वर्ण सिंह कमेटी थी? कौन सी थी? यहां पे कह रहे सर ऑप्शन नंबर फोर, फोर, जितने लोग ऑप्शन नंबर 4 कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा। ठीक है, अच्छा अगर हम बात करते हैं स्वर्ण फंडामेंटल ड्यूटी की, तो फंडामेंटल ड्यूटी जो है ये कहां से लिया गया है? यूएसएसआर से। ठीक है, कौन से भाग में है? तो भाग चार ए में है। ठीक है, कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद इक्यावन ए में है। कितने फंडामेंटल ड्यूटी हैं? टोटल 11 फंडामेंटल ड्यूटी हैं। किस संशोधन से ऐड किया गया था? फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से ऐड किया गया था हमारे भारतीय संविधान में।
बलवंत राय मेहता कमेटी जो है इसने क्या रिकमेंड किया था दोस्तों? थ्री टीयर सिस्टम पंचायती राज में, ठीक है, ये आपको याद रखना, पंचायती राज में थ्री टीयर सिस्टम जो है इन्होंने ही रिकमेंड किया था। केलकर कमेटी जो है दोस्तों ये पीपीपी से रिकमेंड दोस्तों पीपीपी से रिलेटेड है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से रिलेटेड है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Dash is not a tributary of Ganga. Dash Ganga की सहायक नदी नहीं है। कौन सी? यमुना, सतलज, दामोदर और सोन। कौन सी नदी नहीं है? जल्दी से बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर, सिंपल सा क्वेश्चन है। सतलज कह रहे हैं, ओके चले, जितने लोग यहाँ पे सतलज सतलज कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। क्या होगा? Sutlej is the correct answer. अब देखिए गंगा नदी की अगर हम बात करते हैं तो गंगा नदी निकलती कहां से है, सबसे बड़ा सवाल ये है, तो ये निकलती है गंगोत्री, गौमुख गंगोत्री से। कहां से? गौमुख गंगोत्री से निकलती है, ये आपको ध्यान रखना है। गौमुख गंगोत्री कहां पर है? तो ये उत्तराखंड में है। गंगा नदी को गंगा नदी कहां से कहा जाता है? तो देवप्रयाग से कहा जाता है। देवप्रयाग पे दो नदियां आके मिलती हैं, वो कौन कौन सी हैं? अलकनंदा है, कौन सी है? अलकनंदा है और भागीरथी। ये जब दो नदियां मिलती हैं देव कहाँ पे? देवप्रयाग पे, तब इसे दोस्तों क्या कहा जाता है? गंगा नदी कहा जाता है। गंगा नदी हमारे भारत की सबसे लंबी नदी है, लॉन्गेस्ट रिवर है, ठीक है, लॉन्गेस्ट रिवर है। कितनी लेंथ है इसकी? 25-25 किलोमीटर है। सवाल यहां पर यह नहीं है, सवाल पर यह है सबसे बड़ी सहायक नदी इसकी कौन सी है? तो यमुना नदी सबसे बड़ी सहायक नदी, लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी, ये आपको ध्यान रखना है, वो कौन सी है? यमुना नदी है। और ये भी आपको याद रखना है गंगा नदी को बांग्लादेश में, कहां पर? बांग्लादेश में किस नाम से जानते हैं? तो इसको पद्मा के नाम से जानते हैं। किस नाम से? पद्मा के नाम से। गंगा नदी की दोस्तों बाएं हाथ की ट्रिब्यूटरी और दाहिने हाथ की ट्रिब्यूटरी याद करने के लिए हम लोगों ने एक ट्रिक याद की थी, आप लोगों को याद होगा। क्या याद किया था अपन लोगों ने? राम थ्री जी किलोमीटर चलकर क्या करता है? थ्री जी किलोमीटर, क्या थ्री जी किलोमीटर चलकर वो क्या करता है? सोडा पीता है और कहता है यम्मी सोडा, याद है ना दोस्तों? तो इससे हुआ था रामगंगा, फिर हुआ था गंडक, घाघरा और कौन सा हुआ था? गोमती, फिर के से कोसी, एम से महानंदा, यमी से यमुना, सो से सोन और दा से दामोदर। ये ट्रिक हमने पढ़ी थी, ये याद रखिएगा। राम थ्री जी किलोमीटर चलता है और सोडा पीता है और कहता है yummy soda, Ram three G kilometre yummy soda. अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। The Sultan himself used to take a keen personal interest in the development of agriculture. He abolished zakat. Zakat दोस्तों इसने अबोलिश किया था, मतलब हटा दिया था, जो कि इंपोर्ट ड्यूटी होती थी। जब आप कुछ इंपोर्ट करोगे उस पर एक ड्यूटी लगती थी, उसको ज़कात कहते थे।
On grain and introduced a measurement standard which continued to prevail till the Mughal period. Who was this sultan? दोस्तों सुल्तान स्वयं कृषि के विकास में गहरी दिलचस्पी लेता था। उसने अनाज पर जकात जो है आयात शुल्क को समाप्त कर दिया और एक माप ना जो है मा, मानक शुरू किया जो मुगल काल की जो है तक जारी रहा। और यह सुल्तान कौन था? बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज तुगलक और सिकंदर लोधी। कौन था? यहाँ पे देखिए दोस्तों बहुत से लोग कह रहे हैं अलाउद्दीन खिलजी, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पे अलाउद्दीन खिलजी नहीं था, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा सिकंदर लोधी। कौन हो जाएगा? सिकंदर लोधी। सिकंदर लोधी कौन सी डायनेस्टी को बिलोंग करता था? ये लोधी डायनेस्टी को। किसको? लोधी डायनेस्टी को बिलोंग करता था। लोधी डायनेस्टी ने दिल्ली पे कब से कब तक राज किया था? तो चौदह सौ इक्यावन से लेके पंद्रह सौ छब्बीस तक राज किया था। इसका फाउंडर कौन था लोधी डायनेस्टी का? संस्थापक अगर आपसे पूछा जाएगा तो बहलोल लोधी था। कौन था? बहलोल लोधी इसका फाउंडर था, ये याद रखिएगा। सिकंदर लोधी बहुत ही फेमस था, इसने आगरा को स्थापित किया था। अगर आपसे पूछा जाएगा कि आगरा को किसने फाउंड किया है, who founded Agra, तो याद रखिएगा सिकंदर लोधी। लोधी डायनेस्टी का आखिरी राजा जो था, लास्ट किंग जो था, वो कौन सा था? वो था इब्राहिम लोधी। ठीक है, कौन था? इब्राहिम लोधी था। और इब्राहिम लोधी नहीं दोस्तों याद होगा 1526 में एक लड़ाई लड़ी थी जिसका नाम था पानीपत का युद्ध, प्रथम पानीपत का युद्ध, और वहां पर इब्राहिम लोधी हार गया और उसके बाद लोधी डायनेस्टी खत्म हो गई। राइट, अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। वेरी गुड निहारिका, झांसी, सृष्टि, अजय, सुप्रभा, मीनू, बहुत बढ़िया। अगला question, What was the name of the operation that led to the to the annexation of the Hyderabad state in India? उस ऑपरेशन का नाम क्या था जिसके कारण हैदराबाद राज जो है भारत का में विलय हुआ? Operation sunrise, operation unity, operation polo और ऑपरेशन गेटवे। कौन सा ऑपरेशन था? तो यहां पे कह रहे सर ऑपरेशन होना चाहिए पोलो, पोलो। बाकी लोग क्या कहते हैं जल्दी से बताइए। जितने लोग ऑपरेशन पोलो कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों इस ऑपरेशन पोलो को कब चलाया गया था? क्या ये सितंबर 1948 में चलाया गया था क्या 1948 में? जल्दी जल्दी से फटाफट से बताएंगे, ठीक है। तो आपसे ये पूछा जाता है, जैसे कि आपसे पूछा जाएगा कि बताइए ऑपरेशन गंगा जो है ये दोस्तों किसके लिए चलाया गया था? तो आपको याद होगा यूक्रेन में जो फंसे हुए भारतीय लोग थे उनको निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा चलाया गया था, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा ऑपरेशन शक्ति, क्या दोस्तों ऑपरेशन शक्ति जो है ये कब चलाई गई? देवी शक्ति, क्या देवी शक्ति ये कब चलाई गई? जब अफगानिस्तान में लोग फंसे थे तब चलाई गई थी क्या अफगानिस्तान में, ठीक है। और अभी दोस्तों ऑपरेशन दोस्त चलाया गया था, क्या चलाया गया था? ऑपरेशन दोस्त, जो कि दोस्तों टर्की सीरिया के तरफ में जो है अर्थक्वेक आया था, वहां पर बचाने के लिए लोगों की मदद करने के लिए ऑपरेशन दोस्त चलाया गया था। सभी लोग मेरे को बताएंगे कि कौन से साइक्लोन में आने की, साइक्लोन के आने की वजह से जो लोग प्रभावित हुए थे, वहां पर एक ऑपरेशन चलाया गया था जिसका नाम था करुणा। ये दोस्तों करंट अफेयर का है, जल्दी से बताइए। करुणा, कर, ऑपरेशन करुणा जो है ये दोस्तों ये आपको पता है एक साइक्लोन आया था जिसकी वजह से दोस्तों बहुत सारी लोग परेशान हुए थे और उसमें हेल्प करने के लिए चलाया गया। Mocha, very good, Mocha, Mocha जो है वो याद रखिएगा, ठीक है, मोचा साइक्लोन। चलिए आगे बात करें, और मोचा साइक्लोन का नेम किसने दिया था? यमन ने नेम दिया था, याद है ना, यमन ने। अगले क्वेश्चन बढ़े, अगला सवाल आपके लिए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूंगा, जो भी यहाँ पे ssc की तैयारी कर रहे हैं, ये अपनी क्लास डेली होती है दो से तीन बजे, और अगर आप तैयारी कर रहे हैं, चाहे SSC CGL, GD, MTS, steno, किसी की भी तैयारी करें, आप जुड़ सकते हैं सुपर कोचिंग में, जहां पर अभी चल रहा है महाबचत सेल। अट्ठाईस से इकतीस तारीख तक ये चल रही है सेल, जहां पर आपको एक कोर्स में सारे कंटेंट मिल जाते हैं, जैसे कि SSC CGL and all SSC exam. दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे का कोर्स है, आपको ये दोस्तों चार सौ चौवन रुपए मिल जाएगा और फिफ्टी परसेंट एक्स्ट्रा वैलिडिटी, मतलब छह महीने पे तीन महीना एक्स्ट्रा। सिर्फ आपको क्या करना है, कूपन कोड यूज करना है, और कूपन कोड क्या है, Gaurav M, G A U R A V M. जैसे आप इसका इस्तेमाल करेंगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा और आप अपनी तैयारी भी कर पाएंगे। चलिए इसी के साथ बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पे, और किस तरीके से अवेल करना है मैं वो आपको at the end of class बता दूंगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Consider the following statement which is incorrect about the National Commission for Backward Class. देखिए NCBC, National Commission for Backward Class के रिगार्डिंग आपको कुछ कथन दिए गए हैं और बोला गया है इनमें से कौन सा कथन गलत है, ठीक है। बोल रहा है आर्टिकल 338 बी जो है of the constitution deal with the National Commission of for Backward Class. जो दोस्तों हमारे भारत का अनुच्छेद 338 बी है वो दोस्तों किससे संबंधित है, National Commission of Backward Class. दूसरा कह रहा है National Commission for Backward Classes was establish in 1995, उन्नीस सौ पंचानवे में दोस्तों एस्टैब्लिश किया गया था National Commission for Backward Class को। तो फिर तीसरा कह रहा है reservation of backward classes in government job had been implemented by the Mandal Commission. और तीसरा कह रहा है one hundred second constitutional amendment act granted the constitution status of the National Commission for Backward Class. कौन सा इसमें से गलत है बताइए। यहां पे कह रहे सर बी ऑप्शन गलत है। बिल्कुल दोस्तों बी ऑप्शन गलत है। क्यों बी ऑप्शन गलत है? क्योंकि इन्होंने 1995 कहा है, जबकि दोस्तों 1993 में स्टैब्लिश किया गया था इसको। कब किया गया था? उन्नीस सौ तिरानवे में। यहां पे करेक्ट आंसर होगा। देखिए ऑप्शन नंबर जो ए है, ठीक है, ये बिल्कुल करेक्ट है। क्यों? क्योंकि देखिए 338 में जो है स्केड्यूल कास्ट है, 338 बी में जो है, सॉरी ए में जो है 338 ए में स्केड्यूल ट्राइब है, और 338 बी में जो है ये National Commission for Backward Class है, ठीक है। तो ये तो बिल्कुल करेक्ट है। दोस्तों रिजर्वेशन जो है मंडल कमीशन के तहत आया था और 102वें संवैधानिक संशोधन, तो दोस्तों ये दोनों जो है स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ ये करेक्ट है, सेकंड गलत है, ठीक है। तो करेक्ट यहां पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। अगला question, under which five year plan blue revolution was started in India? Bharat में किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत नीली क्रांति का आरंभ किया गया था? Sixth five year plan, seventh five year plan, eighth five year plan या फिर फिफ्थ फाइव ईयर प्लान, किसके तहत किया गया था जल्दी से बताइए।
यहां पे कह रहे सर सिक्स, सोच समझ के आंसर करिएगा दोस्तों, इसमें बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे तो दोस्तों यहाँ पे सिक्स सिक्स सब लोग कह रहे हैं, मैं आपको बताना चाहूंगा कुछ ही लोग सेवन कह रहे हैं और सेवन ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे? Seventh five year plan correct answer होगा। सेवंथ फाइव ईयर प्लान कब से कब तक चला था? तो 1985 से लेके 1985 से लेके 1990 तक चला था। कब तक? 1985 से लेके 1990 तक चला था, ये आपको ध्यान रखना है। अगर हम बात करते हैं पंचवर्षीय योजना की, फाइव ईयर प्लान की, तो दोस्तों ये कहां से लिया गया था? यूएसएसआर से लिया था। और यूएसएसआर ने अपने यहां पे कब इसको स्टार्ट किया था? तो 1928 में। अगर कभी एग्जाम में पूछ लिया जाए तो 1928 में किया था। जबकि भारत ने कब स्टार्ट किया था? 1951 में स्टार्ट किया था। अब तक कितने पंचवर्षीय योजना हो चुके हैं? 12 हो चुके हैं। पहला जो था वो कब से कब तक था? तो 1951 से लेके 1900 कब तक था? 56 तक था। और कौन से मॉडल पे था? हैरड डोमर मॉडल पे। किस पे था? हैरड डोमर मॉडल पे ये बेस था। सेकंड फाइव ईयर प्लान जो था ये कब से कब तक था? 1956 से लेके 1961 तक था। और ये था पीसी महलनोबिस मॉडल पे। किस पे था? पीसी महलनोबिस मॉडल पे था। तीसरा जो था वो दोस्तों कब से कब तक था? 1961 से लेके 1966 तक था। और ये गड़गिल मॉडल पे था। किस पे था? गड़गिल मॉडल पे था। ये आपको ध्यान रखना है। गरीबी हटाओ जो है दोस्तों वो कौन से पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था? फिफ्थ फाइव ईयर प्लान। कौन सी? गरीबी हटाओ, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जाता है। चलिए आगे बात करें अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर। अच्छा दोस्तों, बारहवां जो था वो लास्ट था, वो कब से कब तक था? तो 2012 से लेके 2017 तक, ठीक है। चलिए अगला question, which among the following feature of the uh, जो है upper Paleolithic age was different from that of lower and middle. आपसे पूछा जा रहा है उत्तर उत्तर पुरापाषाण काल की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता आरंभिक और मध्य पुरापाषाण काल की विशेषता से भिन्न है, मतलब अलग है। Only hand axe were used as weapon, comparatively larger flakes, blades and scrapers being used, lived only birds and fish, ठीक है, या फिर the people of this age were primarily food hunters and gatherers. जल्दी से बताइए। बी ऑप्शन, बी ऑप्शन कह रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा बी ऑप्शन। यहाँ पे कंपैरेटिवली लार्जर फ्लेक्स हुआ करते थे, ब्लेड्स हुआ करते थे एंड स्क्रैपर्स हुआ करते थे, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तुलनात्मक रूप से बड़े जो है आपको शल्क, फलक और खुरचनी का प्रयोग किया जाता था। अगला क्वेश्चन आपके लिए, the term night watchman is related to which sport, ठीक है, नाइट वॉचमैन एक शब्द है, ये किस खेल से संबंधित है ये आपसे पूछा गया है। क्या वो फुटबॉल है, हॉकी है, गोल्फ है या फिर क्रिकेट है? किससे संबंधित है नाइट नाइट वॉचमैन?
यहां पे कह रहे हैं ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ना ही सी होगा ना ही ए होगा, यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, क्रिकेट करेक्ट आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे, बहुत बढ़िया, यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा क्रिकेट, ठीक है। क्रिकेट से दोस्तों एक कई बार संबंधित पूछ लिया जाता है गली, गली किससे संबंधित है। अब वो गली गली नहीं है जो यहाँ पे हम लोग घूमते फिरते हैं, ठीक है। कई बार पूछ लिया जाता है वाइड बॉल, तो वाइड बॉल तो आपको पता ही है, नो डाउट इसमें, ठीक है। एक दोस्तों आपसे पूछ लिया जाता है कई बार दोस्तों बम्पर, बम्पर, ठीक है, बम्पर किससे है, क्रिकेट से संबंधित है। एक पूछा जाता है बंकर, बंकर किससे संबंधित है, सभी लोग होमवर्क लिख लीजिए, मुझे कमेंट करके बताइएगा आप लोग कमेंट बॉक्स में, ठीक है, कि बंकर जो है ये किस खेल से संबंधित है। बम्पर तो हमने बता दिया क्रिकेट से संबंधित है, बंकर किस खेल से संबंधित है वो आपको बताना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़े, आगे बढ़ने से पहले फटाफट सभी लोग लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन आपके लिए, the colour of cow's milk is slightly yellowish due to presence of. आपने कई बार देखा होगा गाय के जो दूध होते हैं उसका रंग हल्का सा जो है पीला होता है, वो क्यों होता है? राइबोफ्लेविन की वजह से, कैरोटीन की वजह से, रिबुलस की वजह से, या फिर जेंथोफिल की वजह से। किसकी वजह से होता है? यहां पे बी ऑप्शन कह रहे हैं कि कैरोटीन होना चाहिए, ओके, बाकी ले ठीक है, जितने लोग कैरोटीन कैरोटीन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये याद रखिएगा, ठीक है, कैरोटीन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा, राइबोफ्लेविन दोस्तों किसको कहते हैं? विटामिन बी टू को कहते हैं। किसको कहते हैं? विटामिन बी टू को कहते हैं। कई बार पूछा जाता है जो यूरिन होता है, यूरिन का कलर जो होता है वो पेल येलो सा दिख रहा होता है, वो क्यों होता है? तो यूरोक्रोम की मात्रा बढ़ जाने की वजह से, यूरोक्रोम की मात्रा बढ़ जाने की वजह से, ठीक है। ब्लड का कलर जो है वो रेड दिखाई देता है, वो क्यों दिखाई देता है? क्योंकि ब्लड में होता है हीमोग्लोबिन। क्या होता है? हीमोग्लोबिन। और हीमोग्लोबिन में क्या होता है? वो होता है आयरन, ठीक है, याद रखिएगा। पत्तियां जो होती हैं, लीव्स, लीव्स का कलर जो है ग्रीन कलर दिखाई देता है, क्यों? क्योंकि होता है क्लोरोफिल, और क्लोरोफिल में होता है ग्रीन पिगमेंट, और ग्रीन पिगमेंट में होता है मैग्नीशियम, जिसकी वजह से ये ग्रीन दिखाई देते हैं, ठीक है। चले आगे, वेरी गुड, यहाँ पे सुधांशु, निहारिका, रोहित, कविता, अजय, बहुत ही बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, कंसीडर द फॉलोइंग पेयर। आपको दोस्तों एक तरफ यहाँ पे हर्षवर्धन के जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर थे उनके बारे में दिया है और उनके डिपार्टमेंट के बारे में दिया है, ठीक है। यहाँ पे कह रहे हैं कि अवंती, ठीक है, सिघनन, सिघ, यहाँ पे सिघनदा, कुंतला और समंता महाराज, ठीक है, minister of peace and war, the commander in chief of the army, head of civil administration या हेड ऑफ द कैवलरी, कौन सा यहां पर आपको करेक्ट मैच है ये आपसे पूछ रहा है, जल्दी से बताइए, सभी लोग बताएंगे यहाँ पे करेक्ट। दोस्तों कौन सा मैच करेक्ट है ये आपसे पूछा गया है, फटाफट से सभी लोग बताइए, ठीक है।
ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए तो यहाँ पे जितने लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी, बी उनका करेक्ट, सी नहीं होगा, यहाँ पे बी करेक्ट होगा, वन और टू करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा यहाँ पे? अवंती जो है वो minister of peace and war हुआ करते थे, जो सिग्नादा होते थे वो commander in chief of the army होते थे, और यहाँ पे कहा गया है कुंतला, ठीक है, कुंतला जो होते थे दोस्तों वो हेड ऑफ कैवेलरी होते थे, जबकि इन्होंने कह दिया हेड ऑफ सिविल एडमिनिस्ट्रेशन, मतलब कुंतला का होना चाहिए था हेड ऑफ कैवेलरी, तो ये गलत हो गया। जब ये गलत हो गया तो दोस्तों ये दो ऑप्शन तो ऐसे भी एलिमिनेट हो जाने थे आपके, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बात करें, और यहाँ पे उल्टा है, Samanta Maharaj head of civil administration होना चाहिए, मतलब ये होना चाहिए, तो ये भी गलत हो गया, फोर्थ ऑप्शन भी, ठीक है। आगे बात करते हैं अगला question, which one of the following is not the work of Ashvaghosha? निम्नलिखित में से कौन सी जो है अश्वघोष की कृति नहीं है? क्या वो यहाँ पे सरिपुत्र प्रकरण, या फिर बुद्धचरिता, या फिर सौंदरनंदा, या फिर मंजू श्री मुलकल्पा? जल्दी से बताइए कौन सा नहीं है। आ, बी ऑप्शन कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं जितने लोग बी बी कह रहे हैं उनका गलत आंसर हो जाएगा। यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जाता है। ऐसे दोस्तों बहुत सारी किताबें पूछ ली जाती है, जैसे कि आपसे पूछ लिया जाएगा कि राजतरंगिणी किसके द्वारा लिखी गई है? राजतरंगिणी तो ये कल्हान के द्वारा लिखी गई, किसके द्वारा? कल्हान के द्वारा है, ठीक है। फिर आपसे पूछ लिया जाएगा कि बताइए आ, यहाँ पे कुमार संभवा, कुमार संभवा किसके द्वारा है, ठीक है, कुमार संभवा जो है ये किसके द्वारा है, तब आपको आंसर करना होगा कालिदास जी के द्वारा, ठीक है। रामचरितमानस, रामचरितमानस जो है ये किसके द्वारा है, तो आपको आंसर करना होगा तुलसीदास जी के द्वारा, ठीक है। फिर आपसे पूछेगा मुद्र राक्षा, मुद्र राक्षा जो है ये किसके द्वारा है, तो विशाखा दत्त के द्वारा है, ठीक है, किसके द्वारा? विशाखा दत्त के द्वारा है। फिर आपसे पूछा जाएगा कदम्बरी, कदम्बरी किसके द्वारा है, तो कदम्बरी जो है ये बाणभट्ट के द्वारा है, किसके द्वारा है? बाणभट्ट के द्वारा है। ऐसे सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है। चले आगे, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, in the context of the colonial India which of the following act infra sorry enfranchised 14% of the British Indian population? औपनिवेशिक भारत के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने ब्रिटिश भारतीय आबादी के 14% को मत अधिकार प्रदान किया था? क्या वो government of India act 1919, Indian council act 1909, Indian independence act 1947 और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935? क्या होगा? 1909, 1909, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आप बात करोगे UPSC government of India act 1935 से ली गई है, ऑल इंडिया सर्विसेज वो भी यहीं से ली गई है, ठीक है। क्या ऑल इंडिया सर्विसेज? अगर आपसे पूछेंगे ये बताइए, इमरजेंसी, इमरजेंसी भी यहीं से ली गई है क्या? इमरजेंसी भी यहीं से ली गई है, ठीक है। फिर उसके बाद आपसे क्या पूछ लेंगे, आ, ये सारी चीजें ली गई और यहीं पे अबोलिश किया गया, इसी के तहत अबोलिश किया गया था किसको? डायरेकी को, ठीक है, डायरेकी को अबोलिश किया गया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। जुडिशियल सिस्टम यहीं से ली गई है, क्या ली गई है? जुडिशियल सिस्टम, ठीक है, तो ये हमारे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1990 को हम लोग और किस नाम से जानते हैं? तो मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म के नाम से जानते हैं। किस नाम से? मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म के नाम से जानते हैं, ठीक है। 1909 को किस में हम जानते हैं? मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म। किस नाम से जानते हैं? मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म के नाम से जानते हैं, ये भी याद रखना है। चलिए आगे बढ़े। वेरी गुड सम्राट, तान्या, विकास, रोहित, अ, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, which of these is an example of recently found virus in India? इनमें से कौन सा भारत में हाल ही में पाए गए वायरस का एक उदाहरण है? क्या वो ट्रोजन है, नॉर्टन है, अवस्थ है, या फिर यहाँ पे बिड फिडे, फिडेफेंडर है? जल्दी से बताइए। विनीता कह रहे सर लिखा हुआ पीडीएफ दीजिए सर, तो लिखा हुआ पीडीएफ ही देता हूं विनीत, अगर आप ग्रुप में हैं, ठीक है, टेलीग्राम पे अगर आप जुड़े हैं तो, तो ठीक है, नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए। At the rate Gaurav sir testbook. मुझे लगता है कि आ, बहुत समय से हम लोग एनोटेशन वाले जो है पीडीएफ प्रोवाइड कर रहे हैं, अगर आप वहां पर जुड़े तो आपको पूरा मिल जाएगा, ठीक है। सम्राट कह रहे सर ये वाला मेरे सीजीएल मेंस में आया था, क्या बात है सम्राट, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो वही दोस्तों ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे ना, करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा option number one, Trojan is the correct answer. क्या होगा? ट्रोजन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं अगला question. Passenger sitting in a stationary car experience a jerk when the car suddenly start, this is due to. खड़ी कार में बैठे यात्रियों को अचानक कार स्टार्ट होने पर एक झटके का अनुभव होता है, इसका कारण क्या है? Inertia of motion, inertia of rest, inertia of turning और इनर्शिया ऑफ एक्सेलरेशन। क्या होगा? इनर्शिया ऑफ मोशन, देखिए दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा इनर्शिया ऑफ रेस्ट। मोशन कैसे होगा? अब मान लीजिए आप अपनी गाड़ी लेके खड़े हो गए, ठीक है, राजदूत लेके खड़े हो गए या फिर रॉयल एनफील्ड लेके खड़े हो गए, पीछे बैठा लिया अपनी क्रश को, अब क्रश बैठी आप भी बैठे, राइट। अब जैसी ही आपने गाड़ी स्टार्ट की, अभी वो रेस्ट पे है, अब जैसी गाड़ी चली तो गाड़ी चाहती है कि आप आगे चलो, लेकिन बॉडी चाहती है नहीं मैं रेस्ट पे रहना चाहती हूँ, तो इनर्शिया ऑफ रेस्ट कहेगा कि मैं तो रेस्ट पे रहना चाहता हूं, जिसकी वजह से बॉडी जो है आगे की तरफ बढ़ेगी और आपको एक झटका सा महसूस होगा, ठीक है। अब दोस्तों अगर इसी को मैं उल्टा कर देता, ये क्वेश्चन अभी क्या पूछा था, पहले स्टेशनरी पर है फिर चली, अगर मैं कहता गाड़ी चल रही है और अचानक से रुकी तब आपको झटका महसूस हुआ, तब क्या होता, इनर्शिया ऑफ मोशन, क्योंकि गाड़ी चल रही थी और आपकी बॉडी को चाह रही थी कि आगे चले, लेकिन आपने रोक दिया, तो वो दोस्तों क्या हो गया, झटका महसूस हुआ इनर्शिया ऑफ मोशन की वजह से, अगर उल्टा होता तो, ठीक है।
हाँ वाइफ भी हो सकती है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है, <laughs> लेकिन वाइफ लोग को नहीं ऐसे बोलना चाहिए ना, नहीं तो फिर घर में कहाँ एंट्री मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके लिए, which of the following statement is incorrect? निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? ठीक है, rubber is cultivated in the state of Kerala, Karnataka, Andhra Pradesh and Tamil Nadu. ठीक है, Muga silk is associated with Assam, India rank second in the production of fruit, और jatropha and jojoba are biodiesel crop. जल्दी से बताइए, यहां पे बताइए करेक्ट आंसर। यहां पे कह रहे सर ऑप्शन नंबर फोर होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर सी होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहते हैं यहां पे करेक्ट आंसर? यहां पे दोस्तों मैं आप जितने लोग ऑप्शन नंबर ए सी कह रहे हैं, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। इनकरेक्ट पूछा है, ठीक है, करेक्ट नहीं पूछा, इनकरेक्ट पूछा है, ठीक है। तो यहां पे दोस्तों करेक्ट आंसर जो कह रहे हैं कि केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु तो ठीक है, आंध्र प्रदेश में आपको दोस्तों रबर जो है उतना नहीं देखने को मिलेगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आंध्र प्रदेश में उतना नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको दोस्तों क्या हो जाएगा, तब यहाँ पे अंडमान निकोबार अगर आप बात करो एक बार को अंडमान निकोबार में वहां पर बल्कि देखने को मिलेगा, लेकिन आंध्र प्रदेश में नहीं देखने को मिलता है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर वन जो है ये गलत है, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बात करें अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, वाधवाना वेटलैंड, वाधवाना वेटलैंड जो है ये कहां पर स्थित है, ये आपसे पूछा गया है। वाधवाना आर्द्रभूमि, ठीक है, गुजरात में है, उत्तर प्रदेश में है, मध्य प्रदेश में है और बिहार में है। कहां पर है जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे sir A option, A option होना चाहिए। करेक्ट आंसर यहां क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर होगा ए ऑप्शन, गुजरात, ठीक है। अगर हम बात करते हैं, देखिए हमने बात की थी वेटलैंड को बचाने के लिए क्या दोस्तों किया जाता है, रामसर साइट का दर्जा दे दिया जाता है। रामसर साइट, एक्चुअली रामसर क्या है दोस्तों, एक सिटी थी, कहां पर, ईरान पे, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। इसको दोस्तों ये डिसाइड किया गया था दो फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को जितने भी वेटलैंड है मतलब आर्द्रभूमि है उनको बचाना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आपको फ्लोरा फ्रोना के ग्रो चाहिए तो वहां पर सबसे ज्यादा होता है, ठीक है, तो ये डिसाइड किया गया। लेकिन इसको विद इफेक्ट कब लाया गया, इसको लाया गया उन्नीस सौ पचहत्तर में। भारत ने इसको कब ज्वाइन किया, उन्नीस सौ बयासी में। और भारत में अब तक कितने साइट है दोस्तों, पचहत्तर रामसर साइट है, पचहत्तर, ठीक है। सभी को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि भारत का पहला फर्स्ट रामसर साइट कौन सा था। ये होमवर्क है, यहीं पर आंसर मत करिएगा, मुझे पता है आप लोगों को पता है आंसर और आप यहीं पे कर दोगे आंसर, लेकिन ये होमवर्क है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा। अच्छा, which of the following statement is correct regarding the climate? आपको दोस्तों पूछा गया क्लाइमेट के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट यहां पर दिया हुआ है जो करेक्ट है, ठीक है। Climate refers to the sum of total weather condition and variation over a small area for a small period of time, ठीक है। The climate of India is described as the Mediterranean type of climate. In Asia the monsoon type of climate is found mainly in the south and the south east region, या the element of weather and the climate are not same.
जल्दी से बताइए। यहाँ पे वन is correct कह रहे हैं, वन is correct, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों option number three is correct. One is correct नहीं होगा दोस्तों। क्लाइमेट जो है दोस्तों ये छोटे जगह पे और छोटे समय के लिए नहीं होता है। क्लाइमेट जो होता है लंबे समय के लिए और लंबे जगह पर होता है, मतलब बहुत बड़े एरिया पे। जैसे कि आप देख पाओगे in Asia the monsoon type of climate is found mainly in the south and the south eastern region. देखिए वेदर जो होता है ना, वेदर वो छोटे समय के लिए होता है। जब आप किसी को कॉल करते हो तो आप ये नहीं पूछते कि वहां का क्लाइमेट कैसा है, वहां का वेदर कैसा है पूछते हो। क्लाइमेट क्योंकि लंबे समय का होता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलें आगे, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, which of the following statement is incorrect. यहां पर भी आपको बताना है इनकरेक्ट कौन सा। ध्यान से पढ़िए, ये क्वेश्चन मैं इसलिए लेकर आया हूं क्योंकि आपको पता है सीजीएल में कई बार इस टाइप के क्वेश्चन या फिर हाई लेवल क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तो आपको थोड़ा सा ध्यान देके पढ़ना होगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? Asteroid are rocky object revolving around the sun, ठीक है। A satellite is an object that orbit और revolves around the large larger one, या फिर comets are solar system orbiting fireball made up of gases rocks and dust, या फिर a meteorite is a piece of solid debris from space borne object. इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है, गलत कौन सा है, जल्दी से बताइए। ए ऑप्शन, ए ऑप्शन, तो करेक्ट आंसर यहां पे हो जाएगा दोस्तों option number three. Comet are solar system orbiting fire fireball made up of gases rocks and dust, ये गलत है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला सवाल है in which of the following temples will you find Nagara style, ठीक है दोस्तों तीन प्रकार के मंदिर होते हैं, द्रविड़ा, नागरा और वसारा। आपसे बोला गया निम्नलिखित में से कौन से मंदिर में आपको नागरा शैली देखने को मिलेगी? Shiv temple Chidambaram, sun temple कोन, Konark, Ranganath Swami temple Srirang Srirangam और Dilwara temple Mount Abu. Simple सा क्वेश्चन है, नागरा कहां पे देखने को मिलता है? उत्तर भारत में। उत्तर भारत का जो मंदिर हो वो लगा दो टिक। डी ऑप्शन, डी ऑप्शन, तो जितने लोग डी ऑप्शन कह रहे हैं, भाई सन टेम्पल एक बात बताइए, सन टेम्पल कहां पर है? सन टेम्पल कहां पर है? तो यहां पे सभी लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए डी ऑप्शन, डी ऑप्शन, बाकी लोग क्या कहते हैं? ठीक है, तो दोस्तों जितने लोग यहां पर डी ऑप्शन कह रहे हैं उनका गलत आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे, ठीक है, करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा सन टेम्पल कोणार्क, जो कि दोस्तों इसको हम लोग ब्लैक पगोड़ा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? ब्लैक पगोड़ा, ठीक है। और ये कहां पर स्थित है? ये याद रखिएगा उड़ीसा में है। कहां पर है? उड़ीसा में है, ये भी आपसे पूछा जाता है, ठीक है, वेरी गुड, ठीक है। यहाँ पे हाँ जी, और दोस्तों अगर आपसे पूछ लेता वसारा मंदिर का एग्जाम्पल, वसारा का तो मैंने आपको बताया था लक्ष्मण मंदिर जो है मध्य प्रदेश का, वो एग्जाम्पल है वसारा का, ठीक है। बाकी अगर साउथ के देखोगे जितने, जैसे बृहदेश्वर मंदिर हो गया, शिव टेम्पल चिदम्बरम हो गया, ये सारे के सारे क्या है, द्रविड़ा है, ठीक है। हाँ जी, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा।
यहां बोला जा रहा है which of the following state of India has the highest number of people living in rural areas according to the census of India 2011। ठीक है, भारत की जनगणना 2011 की अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों की संख्या निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे अधिक है? क्या वो बिहार है, राजस्थान है, झारखंड और उत्तर प्रदेश है? कहां की है दोस्तों? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अगर हम बात करें बिहार की डेंसिटी, पॉपुलेशन डेंसिटी ज्यादा है, जनसंख्या घनत्व, ठीक है, पॉपुलेशन डेंसिटी यहां की ज्यादा है, क्योंकि हमने बात की थी यहां पर लगभग आपको 1100 लोग, लगभग 1100 लोग जो है प्रति किलोमीटर स्क्वायर पर आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, और सबसे कम घनत्व कहां की थी? ठीक है, ये तो हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी हो गई। ठीक है, लोवेस्ट अगर हम बात करें तो लोवेस्ट हमने कहां पे देखा था? अरुणाचल प्रदेश में, क्योंकि अरुणाचल प्रदेश में आपको 17 व्यक्ति मिलेंगे प्रति किलोमीटर स्क्वायर पे। ठीक है, अगर यूनियन टेरिटरी पूछ लेगा कि यूनियन टेरिटरी में कौन सा है सबसे ज्यादा, तो दिल्ली। दिल्ली में आप चले जाइए तो 11,000 लोग, नॉट 1100, 11,000 लोग लगभग एक किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में देखने को मिलते हैं। चलिए आगे बढ़े, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछा जा रहा है which of the following may be called as fiscal deficit, निम्नलिखित में से किसे आप राजकोषीय घाटा कह सकते हैं? क्या revenue expenditure minus revenue receipt, capital expenditure minus capital receipt, या फिर total expenditure minus total receipt other than borrowing, revenue expenditure plus capital expenditure minus revenue receipt. किसको कहेंगे आप फिस्कल डिफिसिट? सी ऑप्शन कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं सर डी होना चाहिए। यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा आपका option number C. Total expenditure में से जब टोटल रिसीट अदर माइनस कर देंगे अदर देन बोरोइंग, उसको हम लोग क्या कहेंगे? फिस्कल डिफिसिट कहेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले सभी लोग क्या करेंगे, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन आपके लिए, if any state restrained the governor of the state in his capacity as chancellor of university then it will be violated the dash। ठीक है, यदि कोई राज्य विश्वविद्यालयों के कुल जो है कुलाधिपति के रूप में अपनी क्षमता से राज्य के राज्यपाल को रोकता है तो यह डैश का उल्लंघन होगा। किसका होगा? लॉ कमीशन नॉर्म्स या Indian university commission norms, university grant commission norms या फिर इलेक्शन कमीशन नॉर्म्स। सिंपल सा क्वेश्चन है, यूजीसी, यूजीसी, तो करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? UGC is the correct answer, ये याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, which of the following statement is not correct. इनमें से कौन सा कथन जो है करेक्ट नहीं है रिगार्डिंग राज्य के नीति निर्देश, मतलब directive principle of state policy के। ये कह रहा है it determines to establish welfare of state. ठीक है, दूसरा कह रहा है it is the duty of the citizen to apply DPSP principles in making laws. ठीक है, तीसरा कह रहा है the state shall endeavour to secure for the citizen uniform civil code through the territory of India. Fourth है it ensures equal pay for both man and women at work. जल्दी से बताइए कौन सा इनमें से गलत है।
नहीं, इनमें से हाँ कौन सा नॉट करेक्ट, इनकरेक्ट है मतलब बी ऑप्शन, बी ऑप्शन। तो दोस्तों बिल्कुल सही बात है। ये क्या कह रहा है, it is the duty of citizen. No, it is not the duty of citizen, it is the duty of state. राज्य का दोस्तों ये कर्तव्य है, ठीक है, इसलिए ये कथन गलत है, ठीक है, या नॉट करेक्ट, याद रखिएगा करेक्ट नहीं है ये। चले आगे, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, Professor Chintamani Nagesa Ramchandra Rao is the first Indian scientist to cross the H index of 100. He was awarded with the Bharat Ratna in which year? ठीक है, चिंतामणि नागेसा रामचंद्र जो है राव 100 के जो है एच सूचकांक को पार करने वाले प्रथम भारतीय वैज्ञानिक हैं। इन्हें निम्न में से किस वर्ष में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? 2009, 2014, 2015 और 2019 में। जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर 2009 होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं, यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जितने लोग 2009 2009 कह रहे हैं उनका गलत आंसर है दोस्तों, मैं आपको बता दूं, ठीक है। यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा? 2014 होगा। क्या होगा? 2014 करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए भारत रत्न जो है भारत का सबसे हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है। भारत रत्न की शुरुआत जो है वो किस वर्ष में हुई थी? वो हुई थी 1954 में, 1954 में। उस समय तीन व्यक्तियों को दिया गया था, सीवी रमन जी को दिया गया था, ठीक है, सी राजा गोपालचारी जी को दिया गया था, ठीक है, इनका नाम याद रखेगा। और किसको दिया गया था? सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को दिया गया था। कब? 1954 में। जस्ट उसके नेक्स्ट ईयर में 1955 में किसको दिया गया था? जवाहरलाल नेहरू जी को दिया गया था। ये आपको ध्यान रखना है। सचिन तेंदुलकर जी को कब दिया गया था? 2014 में दिया गया था। किसको? सचिन तेंदुलकर जी को, ठीक है। आपसे पूछा जाता है कि बताइए प्रणब मुखर्जी जी को कब दिया गया था? प्रणब मुखर्जी जी को क्या इनको 2019 में दिया गया था? क्या 2019 में? ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चले आगे, बहुत बढ़िया, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों। 270 लोग लाइव हैं, लेकिन लाइक इतने कम क्यों? फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए 350 के ऊपर लेके चलते हैं। अगला सवाल आपके लिए, the image formed by a mirror is virtual, erect and the size diminished, whatever be the position of object, the mirror is dash. दर्पण से जो है निर्मित प्रतिबिंब जो है आभासी सीधा होता है और वस्तु की स्थिति चाहे जो भी हो उसका आकार छोटा हो जाता है। दर्पण किस प्रकार का है? क्या वो कॉन्वेक्स है मतलब उत्तल है, कॉन्केव है मतलब अवतल है, इधर कॉन्वेक्स और कॉन्केव, या इनमें से कोई भी नहीं? फटाफट से बताइए। कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? कॉन्वेक्स हो जाएगा। ये आपको याद रखना है, कॉन्वेक्स मिरर। कॉन्वेक्स मिरर का इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा साइड मिरर, ठीक है, आपने व्हीकल में देखा होगा जो एक साइड मिरर होता है उसमें क्या होता है, सारा कुछ दिख रहा होता है छोटे से, उसमें मतलब छोटा दिख रहा होता है इमेज, राइट। तो याद रखिएगा, यही तो कह रहे हैं कि डिमिनिश्ड दिखेगा, छोटा दिखेगा। चलिए आगे बात करते हैं, जबकि कॉन्केव जो है इसमें बड़ा दिखता है, तभी दोस्तों जो ईयर नोज थ्रोट के डॉक्टर होते हैं, ईएनटी डॉक्टर, वो इसका इस्तेमाल कर रहे होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, Who wrote the medieval era epic poem Padmavat? ठीक है, मध्य, यहाँ पे मध्ययुगीन काल की महाकाव्य कविता पद्मावत जो है किसने लिखी थी? क्या ये मुल्ला दाऊद ने, अमीर खुसरो ने, अबुल फजल इब्न मुबारक ने या फिर मलक मोहम्मद जायसी ने? डी ऑप्शन, डी ऑप्शन, जी हाँ, जितने लोग डी ऑप्शन कह रहे हैं मलिक मोहम्मद जायसी, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि शाहनामा जो है ये किसके द्वारा है। ठीक है, चलिए, अच्छा बाबरनामा पूछेगा, ठीक है, तो बाबरनामा दोस्तों किसने लिखी थी? बाबर ने लिखी थी। हालांकि दोस्तों बाबर ने तुझके बाबरी लिखी थी दोस्तों, लेकिन इसको ट्रांसलेट किया गया था अब्दुल रहीम खाने खाना, जिसको बाबरनामा कहते हैं। ठीक है, ये याद रखिएगा। अगर पूछेंगे अकबरनामा किसने लिखा था, तो अकबरनामा जो है अबुल फजल के द्वारा लिखा गया। किसके द्वारा? अबुल फजल के द्वारा लिखा गया है। ठीक है, अगर आपसे पूछ लिया जाएगा कि बताइए हुमायूं नामा, हुमायूं नामा जो है ये किसके द्वारा लिखा गया है, तो हुमायूं की बहन ने लिखा था, गुलबदन बेगम ने। ठीक है, गुलबदन बानो बेगम इनका नाम था, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछा जा रहा है the great artesian basin is located at. Great artesian basin जो है वो कहां स्थित है? साउथ अमेरिका में है, नॉर्थ अमेरिका में है, ऑस्ट्रेलिया में है या फिर अंटार्कटिका में है? जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर ऑस्ट्रेलिया होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? ठीक है, जितने लोग यहां पर ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Australia, option number C. Australia की कैपिटल क्या है? कैनबेरा है। क्या है? कैनबेरा। ठीक है, एक होता है ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया की कैपिटल क्या है? वीना है क्या? ठीक है, अच्छा ऑस्ट्रेलिया के पीएम कौन है? पीएम एंथनी अल्बनीज। कौन है? एंथनी अल्बनीज है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, और आपसे पूछा भी जाता है यहाँ की फेमस सिटी जैसे सिडनी वगैरह फेमस सिटी है यहाँ की, यहीं पर आपको ग्रेट बैरियर रीफ भी मिलेगा। क्या मिलेगा? ग्रेट बैरियर रीफ भी यहीं पर आपको देखने को मिलता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Which of the following budget discard the principle of incrementalism? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा बजट जो है वृद्धिशीलता मतलब इंक्रीमेंटलिज्म के सिद्धांत को अलग कर देता है? क्या वो प्रोग्राम बजटिंग है या फिर जीरो बेस्ड बजटिंग है, आउटकम बजटिंग है या फिर सिस्टमिक बजटिंग है? जल्दी से बताइए। यहां पे जीरो कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? चलिए, जितने लोग जीरो जीरो कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा जीरो बेस्ड बजटिंग जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, शून्य आधारित जो है बजट। ठीक है, चलिए अगला सवाल आपके लिए ये रहा। In July 2022 Anurag Thakur release three books published by Directorate of Publication Division, which among the following book is not one of them? दोस्तों 2022 जुलाई में अनुराग ठाकुर ने तीन किताबों को जो है रिलीज किया था। दिए गए ऑप्शन में से कौन सी किताब है जिसको रिलीज नहीं किया गया था? ठीक है, Interpreting geometries flooring Rashtrapati Bhavan, moods moments and memories, sorry memories former president of India, India's जो है ancient legacy of wellness, a visual history first citizen, pictorial record of president Ramnath Kovind. जल्दी से बताइए। सी ऑप्शन, सी ऑप्शन कह रहे हैं, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी होगा, इंडियाज एंशिएंट लेगेसी वेलनेस। ये नहीं थी, बाकी सारी किताबें जो है लॉन्च की गई थी। अभी दोस्तों हाल ही में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था वॉर एंड वुमेन, 2023 में ये किताब को रिलीज किया गया है। वॉर एंड वुमेन जो है ये किसकी किताब है? एम ए हसन जी की किताब है। किसकी है? एम ए हसन जी की किताब है, ये आपसे पूछा जाएगा। विक्ट्री सिटी, कौन सी विक्ट्री सिटी जो है ये किसकी किताब है? तो यह है सलमान रुश्दी की। किसकी है? सलमान रुश्दी की है, ये भी पूछा जा सकता है। ठीक है, यहाँ पे अभी दोस्तों माय लाइफ इन डिजाइन, क्या माय लाइफ इन डिजाइन जो है ये पुस्तक किसकी है? तो याद रखिएगा ये किसकी है, ये है दोस्तों गौरी खान जी की है। ठीक है, तो ये अभी 2023 की लेटेस्ट किताबें हैं, तो ये आपसे पूछी जाती है। ठीक है, एक दोस्तों हम लोगों ने पढ़ा था Bipin, Bipin the man behind uniform, क्या द मैन बिहाइंड यूनिफॉर्म, ये किसकी है? ये दोस्तों किसकी है? रचना, रचना जी की है। ठीक है, रचना रावत जी की, ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़े, चलिए वेरी गुड। यहाँ पे पोखिता, राज, अजय, सम्राट, कविता, पवन, बहुत ही बढ़िया। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, which of the following are connected by the Suez Canal. ठीक है, निम्नलिखित में से कौन जो है स्विज नहर से जुड़े हुए हैं? क्या वो मेडिटेरेनियन सी और रेड सी है, Gulf of Oman and Red Sea है, Mediterranean Sea and Gulf of Oman है, पर्शियन है, पर्शियन गल्फ है और अरेबियन सी है। ए ऑप्शन, ए ऑप्शन ये याद रखिएगा, ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जो मेडिटेरेनियन सी है वो रेड सी को और किससे जोड़ती है? वो आपको मेडिटेरेनियन सी से जोड़ती है, ये आपसे पूछा जाता है। स्विस कैनल को कब दोस्तों स्टार्ट किया गया था? तो 1869 में। ठीक है, ये भी एक बार एग्जाम में पूछा गया है, ईयर 1869 में। ठीक है, सभी लोग बताएंगे दोस्तों जो गल्फ ऑफ जो सो जिब्राल्टर स्टेट है, जो जिब्राल्टर स्टेट ये किसको किसको जोड़ता है? जिब्राल्टर स्टेट किसको किसको जोड़ता है? अलग तो दोस्तों ये यूरोप को अफ्रीका से करता है, लेकिन जोड़ता किसको है ये आपको होमवर्क में बताना है। सेकंड होमवर्क लिख लीजिए और होमवर्क जरूर करा करिए दोस्तों, जिससे आपका रिवीजन भी होता रहेगा। ठीक है, आ, चलिए यहाँ पे बहुत से लोग आंसर कर रहे हैं, लेकिन वो होमवर्क है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, name the pan India satellite communication exercise conducted by Indian Army extending from the Andaman Nicobar Island to Ladakh, ensuring operational readiness of hitech satellite system. Andaman और निकोबार द्वीप समूह से लद्दाख तक भारतीय सेना द्वारा आयोजित पैन इंडिया उपग्रह संचार अभ्यास का नाम बताइए जो हाईटेक उपग्रह प्रणालियों की परिचालन तत्परता सुनिश्चित करता है। स्काईलाइट, मूनलाइट, स्पेस लाइट और सनलाइट। क्या होगा यहाँ पे?
यहाँ पे स्काईलाइट, स्काईलाइट कह रहे हैं, कुछ लोग मूनलाइट कह रहे हैं। करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा? Skylight is the correct answer, option number one जो है ये करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अगला सवाल, followers of which sect do fire dances on blazing coal. ठीक है, किस संप्रदाय के अनुयायी जो है वो धधकते हुए मतलब जलते हुए अंगारों पर जो है अग्नि नृत्य करते हैं? क्या वो रामदई हैं, जसनाथी है, प्रणामी है या फिर खालसा है? कौन होंगे दोस्तों? यहाँ पे कुछ लोग कह रहे सर बी होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर डी। यहाँ पे क्या होगा करेक्ट आंसर? जितने लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए बी ऑप्शन जसनाथी, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों, अलग-अलग धर्म की चीजें और भी पूछ ली जाती है, जैसे कि आप लोगों से एक बार पूछा गया था कि जो पारसी होते हैं उनके नववर्ष को क्या कहा जाता है, तो नवरोज कहा जाता है क्या, ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, या फिर दोस्तों किसी राज्य की कोई ट्राइब जो है स्पेशल कोई फेस्टिवल मनाती है तो उसके बारे में भी पूछा जाता है, तो उसको ध्यान से थोड़ा सा करके जाना एग्जाम में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला सवाल। अगला सवाल आपके लिए, the metal that is usually extracted from sea water is. आमतौर पर समुद्री जल के जो है निकलने वाली धातु कौन सी है? कैल्शियम, सोडियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम। कौन सी है? Na, Na not available, not available. अच्छा Na, अच्छा सोडियम आप बोल रहे हैं, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Mg हो जाएगा, not sodium. ठीक है, ये याद रखिएगा। सोडियम आपने ये सोचा क्योंकि सोडियम उसमें मौजूद होता है, सोडियम क्लोराइड, क्योंकि सॉल्ट होता है ना, तो सोडियम क्लोराइड, तो आपने सोचा सोडियम वहीं से निकलेगा, है ना, लेकिन यहाँ पे धातु की बात की जा रही है तो आप याद रखिएगा मैग्नीशियम की। ठीक है, कौन सा धातु नहीं निकलता सी वाटर से? तो आयरन, याद रखिएगा आयरन, क्योंकि आयरन में दोस्तों आपको पता है कोरोजन हो जाता है, है ना। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। ऐसे क्वेश्चन एग्जामिनर देगा। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। ठीक है, Lajja, Lajja is a controversial book, who is the author of this book? दोस्तों लज्जा एक विवादास्पद पुस्तक है, इस पुस्तक के लेखक कौन है? क्या वो अनीता देसाई हैं, तस्लीमा नासरीन हैं, या फिर कुंदनिका कपाड़िया हैं, या अमृता प्रीतम है? जल्दी से बताइए। तस्लीमा, तस्लीमा, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएंगी option number B, Taslima Nasreen जो है करेक्ट आंसर हो जाएंगी, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। Rongali, Kongali and Bhogali are types of which festival? Rongali, Kongali, Bhogali किस तरह के या उत्सव प्रकार हैं? बिहू, रमजान, ओणम और पोंगल किसके प्रकार हैं ये? बिहू, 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 बहुत ही बढ़िया, जितने लोग बिहू कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। बिहू कहां पे सेलिब्रेट किया जाता है? असम में किया जाता है। बिहू नृत्य भी है, डांस भी है और ये फेस्टिवल भी है। ठीक है, अब सवाल ये उठता है कि देखिए रोंगाली, ठीक है, कोंगाली, और भोगाली, ठीक है, भोगाली, ये आपको ध्यान रखना है। रोंगाली देखिए कब सेलिब्रेट किया जाता है? रोंगाली अप्रैल के महीने में किया जाता है, ठीक है। कोंगाली कब किया जाता है? अक्टूबर के महीने में। और भोगाली जो है ये जनवरी के मंथ में सेलिब्रेट किया जाता है। इनमें से दोस्तों किस दोस्तों फेस्टिवल को कहा जाता है नव वर्ष ऑफ असम? तो हम उसको कहते हैं रोंगाली को, ठीक है। इसको न्यू ईयर भी कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे बात करें अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है। Who were the Indian leaders who represented Bihar in 1857 revolt? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार का प्रतिनिधित्व करने वाले भारतीय नेता कौन थे? कुंवर सिंह एंड अमर सिंह, या फिर लियाकत अली नाना साहेब, खनन बहादुर खान और बहादुर शाह, लक्ष्मीबाई और Tatya Tope. Option number A A A, जितने लोग ऑप्शन नंबर ए कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी, ठीक है, उसमें दोस्तों अगर हम बात करते हैं वो किसके द्वारा स्टार्ट की गई थी? मंगल पांडे जी के द्वारा। किसके द्वारा? मंगल पांडे, ठीक है। मंगल पांडे जी ने कहां से शुरुआत की थी? मेरठ से। कहां से? मेरठ से। और मेरठ कहां पर है? यूपी में है। बहुत ही बढ़िया, ठीक है। अब अलग-अलग जगह से अलग-अलग लोग अलग-अलग लोग लीड कर रहे थे, जैसे कि लखनऊ से, लखनऊ से बेगम हजरत महल कौन कर रही थी? बेगम हजरत महल कर रही थी, ठीक है, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए बनारस से कौन कर रहा था, तो बनारस से बनारसिया, मतलब बनारस से कौन कर रहा था? नाना साहेब थे या बनारस से कोई भी नहीं था। चलिए कानपुर से कौन था? कानपुर से नाना साहेब थे। कौन थे? नाना साहेब थे, ठीक है। झांसी से, झांसी से कौन थी? झांसी से रानी लक्ष्मीबाई थी। कौन थी? रानी लक्ष्मीबाई थी, ये याद रखिएगा। फिर दोस्तों ग्वालियर से कौन थे? ग्वालियर से तात्या टोपे थे। कौन थे? तात्या टोपे थे, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये आपको ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। अच्छा दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी कहा जाता है। फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जो है ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है दोस्तों? ये सावरकर जी के द्वारा लिखी गई, वीडी सावरकर जी के द्वारा लिखी गई। और आपको मैं बता दूं वीडी सावरकर जी की जो है दोस्तों अभी बर्थ एनिवर्सरी मनाई गई है, तो कौन से नंबर की मनाई गई है ये आप बताएंगे। अगर आपने करंट अफेयर डेली अटेम्प्ट कर रहे हैं तो दोस्तों आप लोग बताएंगे कि कौन से नंबर की बर्थ एनिवर्सरी। मैं तो आंसर लिखने जा रहा था, ठीक है, चलिए कोई नहीं, अच्छा वो याद आ गया। एक सौ चालीस, एक सौ चालीस बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? वन फोर्टी। जितने लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। और दोस्तों करंट अफेयर में ये हमने पढ़ा था और साथ में ये भी पढ़ा था कि बांद्रा जो है वर्सोवा ब्रिज जो है उसका नाम दोस्तों इनके नाम पर रखा जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। The popular folk dance named Dalkhai, Dalkhai is traditionally associated with which following state? ठीक है, निम्नलिखित में से किस राज्य के साथ जो है पारंपरिक रूप से जुड़ा दलखई नाम का लोकप्रिय लोक नृत्य है? क्या वो गुजरात है, उड़ीसा है, केरला है या फिर अरुणाचल प्रदेश है?
उड़ीसा, उड़ीसा कह रहे हैं, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा Orissa. Orissa is the correct answer. आपके एग्जाम में पूछा गया था नौखाई फेस्टिवल, नौखाई फेस्टिवल यहीं पर मनाया जाता है। कौन सा? नौखाई फेस्टिवल, ठीक है दोस्तों। ढोल यात्रा हो या फिर यहाँ पे रथ यात्रा हो, ये सारा का सारा कहाँ पे दोस्तों? उड़ीसा में, ठीक है। उड़ीसा का एक डांस भी पूछा गया था, पाइका डांस। हालांकि दोस्तों पाइका डांस अगर हम देखें तो आपको थोड़ा सा जो है उड़ीसा पश्चिम बंगाल वाले पार्ट में भी देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा छाऊ नृत्य, छाऊ नृत्य जो है आपको झारखंड में भी मिलेगा, पश्चिम बंगाल में भी और उड़ीसा में भी, ठीक है। आगे बात करें, चलिए अगला सवाल आपके लिए ये रहा। The site of fertilization in human female is, ठीक है, मादा मानव में निषेचन स्थल कौन सा होता है? क्या वो वेजिना होता है, यूट्रस होता है, फैलोपियन ट्यूब या फिर ओवरी? कहां पे होता है? आ, ठीक है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों फैलोपियन ट्यूब। देखिए अगर फैलोपियन ट्यूब नहीं देता है ऑप्शन में तब आपको यूट्रस बोलना है, अगर आपको दोस्तों फैलोपियन ट्यूब देता है तो आपको आंसर यही करना होता है। यहीं पे ओवम और स्पर्म जाके दोस्तों क्या होते हैं, फॉर्म मिक्स होते हैं और जाइगोट का फॉर्मेशन होता है, राइट। अगला question, Which of the following uh, is the first female author to write elaborately about the Chhath Mahaparv celebrated in Bihar and other parts of the country? निम्नलिखित में से कौन बिहार और देश के अन्य हिस्सों में मनाए जाने वाले छठ महापर्व के बारे में विस्तार से लिखने वाली पहली महिला लेखिका हैं? अनामिका, मन्ना बहादुर, शांति जैन और निकिता सिंह। यहां भी कह रहे सर होना चाहिए सी ऑप्शन, सी ऑप्शन। कुछ लोग कह रहे sir A option, correct answer यहाँ क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन, शांति जैन जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Bangladesh was liberated on, Bangladesh dash को स्वतंत्र हुआ, कब हुआ? यहाँ पे फोर्टीन्थ दिसंबर 1971, फिफ्टींथ दिसंबर 1971, सिक्सटींथ दिसंबर 1971 और सेवनटीन्थ दिसंबर 1971। ईयर तो सेम है, मंथ भी सेम है, बस आपको डेट याद रखनी है और वो डेट कौन सी है? सी ऑप्शन, सी ऑप्शन कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा सी ऑप्शन, सिक्सटीन दिसंबर 1971। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका है। क्या है? ढाका है, ठीक है। यहाँ की करेंसी क्या है? टका है। यहाँ का नेशनल गेम कौन सा है? कबड्डी है। क्या? कबड्डी, याद रखिएगा। यहाँ पे दोस्तों गंगा नदी को क्या कहते हैं? पद्मा कहते हैं। और ब्रह्मपुत्र नदी को क्या कहते हैं? जमुना कहते हैं। ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। देखिए बांग्लादेश की जो पीएम है, पीएम कौन है? शेख हसीना। कौन है? शेख हसीना यहाँ की पीएम है, ये याद रखिएगा। और दोस्तों जो प्रेसिडेंट अभी हाल ही में बने हैं उनका नाम भी ध्यान रखिएगा, दो मोहम्मद शहाबुद्दीन। कौन है? मोहम्मद शहाबुद्दीन, याद रख लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलते हैं। अगला सवाल, ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने मिक्स क्वेश्चन किए हैं। और दोस्तों इसकी पीडीएफ कहां पे मिलेगी? इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पे। वो कैसे मिलेगी? आपको टेलीग्राम पे सर्च करना है at the rate Gaurav sir testbook. वहां पे यूट्यूब सेशंस के अपडेट मिलते हैं, पीडीएफ मिलते हैं, डिस्कशंस होते हैं, क्विजेज होते हैं। क्यूआर को दोस्तों आप लोग स्कैन करके जुड़ सकते हो या फिर डायरेक्टली सर्च कर सकते हो आप लोग गौरव मौर्य सर testbook, ठीक है। ये भी सर्च करके आप लोग आसानी से जुड़ सकते हैं, ठीक है। मैं आपको लिंक दे देता हूं, ठीक है, ग्रुप का, जिससे आप लोग आसानी से जुड़ के वहां से क्या कर पाओगे, पीडीएफ कलेक्ट कर पाओगे। ये रही लिंक आप लोगों के लिए, ठीक है। किस तरीके से कोर्स अवेल कर सकते हैं ये कई लोग पूछ रहे थे, तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको चले जाना है यूट्यूब पे। यूट्यूब पे जाने के बाद आपको super coaching SSC railway by testbook channel पे चले जाना है, ठीक है। चलिए चलते हैं super coaching SSC railway by testbook channel पे। उस पे जाने के बाद आपको दोस्तों जैसे स्क्रॉल डाउन करोगे आपके सामने यहाँ पर जो है लाइव क्लास, इसी पे जाना है। इस क्लास में जस्ट अ मिनट, इस क्लास में जाने के बाद आपको डिस्क्रिप्शन पे चले आना है, ठीक है। नीचे की तरफ आएंगे और सबसे पहले तो लाइक करेंगे, जिन्होंने लाइक और शेयर नहीं किया है फटाफट से एक बार जल्दी जल्दी से लाइक और शेयर कर दीजिए, ठीक है। डिस्क्रिप्शन ओपन जैसे ही आप करोगे आपको यहाँ पे देखिए लिंक मिलेगी join super coaching SSC railway, इसको क्लिक करिए, आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा जहां पर आपको सारी डिटेल मिलती है, ठीक है। आप यहाँ पर जैसे ही जाओगे प्राइसिंग में जाइए, प्राइसिंग में जाने के बाद आपको अलग-अलग प्लान मिलते हैं, जो भी प्लान सूटेबल है आप उसको सिलेक्ट कर सकते हो। आज 30 मई है दोस्तों, कल 31, कल लास्ट डे है ऑफर का, तो आप इसको अवेल कर सकते हैं। आप अप्लाई कर दीजिए coupon code Gaurav M G A U R A V M, जैसे अप्लाई करोगे आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा और आप अपनी तैयारी भी कर पाओगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस सेशन को फिर यहीं पे करते हैं समाप्त। ये सेशन अच्छा लगा है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा लीजिए जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिले। होमवर्क जरूर करिएगा जिससे आपका रिवीजन और प्रैक्टिस भी चलती रहेगी। तो मिलेंगे हम लोग एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ, तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक के लिए रखिएगा अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहेगा। आपका दोस्त सभी के लिए विदा लेता है। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।